Hello everyone, welcome back to my channel nine and fine. How are you all? I wish you all would be good. Friends, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जब बच्चा बेब सिर नीचे कर लेता है, सिफेलिक पोजीशन ले लेता है, हेड डाउन पोजीशन में आ जाता है, तो उसके क्या-क्या संकेत और लक्षण आपको दिखाई देते हैं, आपको कैसा फील होता है। और अगर baby head down position में नहीं आता है, बेबी ड्रॉपिंग नहीं होती है आपकी, तो आप क्या-क्या ऐसे घरेलू टिप्स ले सकते हैं कि बच्चा हेड डाउन पोजीशन ले ले। क्योंकि एक नॉर्मल डिलीवरी के लिए ये परफेक्ट पोजीशन होती है बच्चे की कि सिर नीचे हो और पैर ऊपर हो, क्योंकि बच्चा अगर हेड डाउन पोजीशन ले लेता है तभी उसकी नॉर्मल डिलीवरी पॉसिबल होती है। अगर वो नॉर्मल डिलीवरी के लिए अपनी परफेक्ट पोजीशन नहीं ले पाता है, वो सिफेलिक पोजीशन में नहीं आ पाता, ब्रीच पोजीशन में रहता है या आड़ा तिरछा रहता है, तो कहीं ना कहीं नॉर्मल डिलीवरी में बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हो जाता है और नॉर्मल डिलीवरी की पॉसिबिलिटी नहीं रहती, जिसके चलते आपको सी सेक्शन कराना होता है। और पहले कुछ एफर्ट्स डॉक्टर करते हैं और अगर उसके बाद भी नहीं होता है तो आपके सी सेक्शन के एक्शन वो ले लेते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को बिना स्किप करे लास्ट तक देखना। और जो मेरे चैनल पर फर्स्ट व्यूअर है वो मेरे चैनल को with the bell icon subscribe कर दे, जिससे कि मेरी वीडियो के सभी नोटिफिकेशंस आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। So without getting late, let's get started. देखिए फ्रेंड्स, जब बच्चा डिलीवरी होने के लिए तैयार हो जाता है तो वह अपने गर्भ से निकलकर पेल्विक एरिया में आ जाता है, तो ये एक बच्चे की सही पोजीशन होती है। और ये जो पोजीशन ले लेता है बच्चा, ये डिलीवरी के दूसरे या चौथे हफ्ते से पहले ही ले लेता है, जिससे बच्चा नीचे आ जाता है। मीन्स कहा जाए तो चौंतीसवें से छत्तीसवें हफ्ते हफ्ते तक भी कभी-कभी बच्चा नीचे नहीं आता, कभी-कभी डिलीवरी होने के कुछ टाइम पहले भी बच्चा नीचे आता है। तो ऐसा आप डरे नहीं, अगर आपके बच्चे ने हेड डाउन पोजीशन नहीं लिया है तो कई बार डिलीवरी से पहले भी बच्चा अपनी परफेक्ट पोजीशन में आता है। ठीक है, अब बात करेंगे कि ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जब बच्चा बेबी ड्रॉपिंग हो जाती है तो आपको उसका तुरंत पता चले। आपके कुछ-कुछ लक्षणों से या कुछ-कुछ संकेतों से आपको पता चलेगा कि बच्चे ने हेड डाउन पोजीशन ले लिया है या बेबी ड्रॉपिंग हो गया है। तो चलिए अब हम बात करते हैं कि ऐसे कौन-कौन से symptoms हैं जिससे आपको पता चलेगा कि बच्चे ने आपका सिर नीचे कर लिया है। नंबर वन है पेल्विस में दबाव और पेट के ऊपरी हिस्से में हल्कापन फील होना। देखिए, जैसे ही आपका बच्चा बेबी ड्रॉपिंग हो जाता है, आपका बच्चा सिर नीचे और पैर ऊपर कर लेता है, तो आपके पेल्विस एरिया में बहुत ज़्यादा दबाव पड़ता है और आपका ऊपर का जो हिस्सा है वो बहुत ज़्यादा हल्का महसूस होता है। आप बहुत ही हल्कापन फील होता है और अच्छा फील करते हैं आप। नंबर दो है आपके पेट का आकार। जैसे ही आपका बच्चा सिफेलिक पोजीशन में या हेड डाउन पोजीशन में आ जाता है तो आपके जो पेट की शेप है वो बिल्कुल चेंज हो जाएगी। आपका पेट नीचे की तरफ लटका हुआ फील होगा। आपके जो टांगों के दोनों बीच में ऐसा लगेगा कि कुछ फंसा हुआ है गोल गोल, क्योंकि अब बच्चे का जो सिर है वो आपके पेल्विस एरिया में फिक्स हो चुका है और अब वो अपने आप को ज़्यादा मूवमेंट भी नहीं कर पाएगा। नेक्स्ट है आपको बार बार यूरिन फ्रिक्वेंसी होने, ठीक है। जैसे ही बच्चा सिर नीचे कर लेता है तो आपके जो यूरिनरी ब्लैडर पे है वो पूरा प्रेशर पड़ता है, तो जिसकी वजह से अगर आपका थोड़ा भी टॉयलेट कलेक्ट होता है तो आपको लगता है कि हम मुझे बहुत तेज़ से टॉयलेट जाना है, और जिसके चलते आपको हर दस मिनट में, हर पाँच मिनट में टॉयलेट विज़िट करना होता है। तो ये एक आम बात है और ये एक डिलीवरी होने का भी बहुत अच्छा सिम्टम है कि जैसे ही बच्चा सिर नीचे कर लेता है तो आपके पेल्विस एरिया पे बहुत ज़्यादा दबाव पड़ेगा और जब बहुत ज़्यादा दबाव पड़ेगा तो आपको यूरिन फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होगी। लेकिन इससे घबराएं नहीं और ना ही आपको टॉयलेट रोकना है अपना, क्योंकि टॉयलेट अगर आप रोकेंगे तो कहीं ना कहीं इन्फेक्शन और आपको किडनी जैसी बीमारियां भी लग सकती हैं। नेक्स्ट आता है सांस लेने में आसानी होना। देखिए, जैसे ही आपका बच्चा सिर नीचे कर लेता है तो आपका जो ऊपर का एरिया है पेट का वो बिल्कुल खाली फील हो जाता है। और जहाँ हमें पहले बहुत जल्दी जल्दी सांस चढ़ता था, चलने में भी हमें सांस लेने में दिक्कत होती थी, तो अब आपको अपना पेट हल्का महसूस होगा और सांस लेने में बहुत ईजी होगा। तो आपकी जो ब्रीथिंग प्रॉब्लम है वो भी कहीं ना कहीं रिजॉल्व होगी जैसे ही बच्चा हेड डाउन पोजीशन में आ जाता है। नेक्स्ट है भूख बढ़ना या जलन कम होना। जैसे ही आपका बच्चा हेड डाउन पोजीशन ले लेगा तो आपको भूख बहुत अच्छी लगेगी और आपकी जो एसिड प्रॉब्लम रहती थी, जलन रहती थी आपके ऊपर की साइड, तो वो भी प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाएगी। नेक्स्ट है पीठ में दर्द होना और आपके चलने में बदलाव होना। जैसे ही आपका बच्चा हेड डाउन पोजीशन ले लेता है तो आपके चलने में बिल्कुल बदलाव आ जाएगा, क्योंकि आपके बच्चे ने सिर नीचे कर लिया है तो आपके टांगों के बीच में आप बच्चा फिक्स हो चुका है और आपकी पीठ में, आपकी टांगों में अब कंटिन्यू दर्द रहेगा, क्योंकि अब आपकी डिलीवरी में ज़्यादा टाइम नहीं है। नेक्स्ट सिम्टम है म्यूकस प्लग का बाहर आना। जब आपके जो पेल्विस एरिया पे है वो दबाव पड़ेगा तो म्यूकस प्लग पर भी दबाव पड़ेगा, जो कि अपनी जगह छोड़ चुका होगा और आपका म्यूकस प्लग बाहर आएगा। तो फ्रेंड्स, ये सारे सिम्टम हैं बच्चे के सिर नीचे कर लेने का। अब हम बात करेंगे कि अगर आपके बच्चे ने हेड डाउन पोजीशन नहीं लिया है तो आप कैसे कौन-कौन से काम कर सकते हैं जिससे आपका बच्चा सेफेलिक पोजीशन में आ जाए। लेकिन अगर आपकी प्रेगनेंसी में कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है तभी ये आप टिप्स अपनाएं। अगर आपकी प्रेगनेंसी में कोई कॉम्प्लिकेशन है तो आप ये टिप्स ना अपनाएं। नंबर वन होता है स्क्वाट पोजीशन। अगर आपकी बच्चे ने सिर नीचे नहीं किया है तो आप स्क्वाट पोजीशन ले, आप इस तरीके से बैठ सकते हैं, आप इस तरीके से बैठ के अपना कोई भी काम कर सकते हैं। नंबर दो है सीढ़ियों का उतरना चढ़ना। आप सीढ़ियाँ उतरना चढ़ना स्टार्ट करें, इससे भी आपके पेल्विस एरिया में दबाव पड़ेगा और बच्चा सिर नीचे करने में आपका बहुत ज़्यादा हेल्पफुल मिलेगी। नेक्स्ट है आप पोछा लगाएं। पोछा लगाने से भी आपके बच्चे के सिर नीचे आने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं, लेकिन अगर आपके पेट पे दबाव पड़ रहा है, किसी तरीके की प्रॉब्लम है, तो आप ये काम ना करें। नेक्स्ट है इंडियन टॉयलेट का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करना। अगर आप इंडियन टॉयलेट का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करते हैं तो आपकी पेल्विक एरिया की जो मसल्स हैं वो लचीली होती हैं, आपका पेल्विक एरिया खुलता है, आपका जो बच्चेदानी का मुंह है वो भी खुलता है ऐसे बैठने से। तो आप इंडियन टॉयलेट का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें। लास्ट है वॉक करना। अगर आप सुबह 35 मिनट और शाम 35 मिनट कंटिन्यू वॉक करते हैं तो वॉक करने से भी आपका जो बच्चा है वो बेबी ड्रॉपिंग पोजीशन में आता है, क्योंकि जैसे ही आपके पेल्विक एरिया पर दबाव पड़ेगा चलते चलते तो आपका बच्चा अपनी जन्म होने की परफेक्ट पोजीशन में आएगा। तो फ्रेंड्स ये सारे symptoms थे बच्चे के। अगर बच्चा सिर नीचे कर लेता है तो आपको कैसा फील होता है, कैसे लक्षण होते हैं, और अगर आपके बच्चे ने सिर नीचे नहीं किया है तो आप क्या-क्या कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।